सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी मैं नए वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही हेल्दी लड्डुओं की रेसिपी लेकर आई हूँ। इस लड्डू को आप Navratri के व्रत में भी बनाकर खा सकते हैं और वैसे भी ये लड्डू बहुत ही हेल्दी होती है, आप इसको वैसे भी बनाकर खा सकते हैं। और इसके क्या क्या फ़ायदे हैं ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में मैंने Navratri की थाली की रेसिपी शेयर की थी, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप ज़रूर उसको चेक कीजिए। तो फ्रेंड, जो Makhana होता है उसमें प्रोटीन होता है, फाइबर होता है, पोटेशियम होता है, आयरन होता है, जिंक होता है और लो इन कैलोरीज होता है। ये बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है हमारे लिए, हमारे बच्चों के लिए। तो इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिए। इसको व्रत में तो आप बनाकर खा सकते हैं, इसको वैसे भी बनाकर इसको खाएं क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी लड्डू है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको बनाना शुरू कर लेते हैं। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 100 ग्राम Makhana लिया है। हाफ कप यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट लिए हैं, मिक्स्ड ड्राई फ्रूट्स हैं ये। 4 टेबलस्पून यहाँ पे मैंने देसी घी के लिए हैं। हाफ टी स्पून यहाँ पे इलायची पाउडर का लिया है। 1 कप यहाँ पे मैंने डेसिकेटेड कोकोनट का लिया है और 4 टेबलस्पून पाउडर शुगर के लिए है। शुगर आप कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। और 4 टेबलस्पून यहाँ पे मैंने दूध लिया है, उसको मैं केसर डाल कर रख लिया था वार्म मिल्क में। तो अभी उसका कलर आप देखिए कितना अच्छा आया है। यहाँ पे थोड़े से पिस्ताशियो लिए हैं गार्निश के लिए। तो सबसे पहले एक फ्राई पैन में मैं 2 टेबलस्पून घी के डालूंगी। जब घी मेल्ट हो जाएगा तो इसमें मैं Makhana को डालूंगी और मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसको रोस्ट करूंगी। तो इसको अच्छी तरह हिलाते हुए रोस्ट करें। तो ये रोस्ट हुई है कि नहीं इसको भी मैं बताऊंगी कि कैसे आपको चेक करना है। तो पहले मैंने इसको 2 मिनट तक रोस्ट किया है। उसके बाद इसको आप एक Makhana पकड़ के देखिए, अगर ये अच्छी तरह से क्रैक हो जाता है बहुत ईजिली तो Makhana हमारा रोस्ट हो गया है। पर ये ईजिली क्रैक नहीं हुआ तो इसको मैंने और 2 मिनट के लिए रोस्ट किया है। तो अभी मैं इसको फिर से चेक करूंगी तो अभी ये ईजिली क्रैक हो गया है, तो ये अच्छी तरह से रोस्ट हो गया। तो इसको मैं एक बाउल में निकाल लूँगी। तो अब मैं सेम फ्राई पैन में 1 टेबलस्पून घी का लूँगी और उसमें नट्स को डाल दूँगी, ड्राई फ्रूट को, और इसको अच्छी तरह से रोस्ट करूँगी। तो जब ये अच्छी तरह से रोस्ट हो जाएंगे तो इसको भी मैं सेम बाउल में निकाल लूँगी। तो सेम फ्राई पैन में जो 1 टेबलस्पून घी का बच गया था उसको डालूँगी और उसमें डेसिकेटेड कोकोनट का डालकर अच्छी तरह से रोस्ट करूंगी। ये 30 सेकंड में ही जो कोकोनट है अच्छी तरह से रोस्ट हो जाता है, इसको बहुत कम टाइम लगता है। तो इसी में मैं इलायची का पाउडर डाल दूंगी और इसको अच्छी तरह से मिक्स करूंगी। तो इस मिक्सर को भी सेम बाउल में निकाल लूँगी और फिर इसको ब्लेंडर में डालकर इसका पाउडर बना लूँगी। तो यहाँ पे मैंने 4 टेबलस्पून पाउडर शुगर के ऐड किए हैं। शुगर आप कम या ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पे मैंने केसर वाला दूध के 2 टेबलस्पून पहले मिलाए हैं।
फिर इसको अच्छी तरह से मिक्स किया है। फिर से जो बाकी का दूध है वो भी डाल दूंगी और इसको अच्छी तरह से मिक्स करूंगी। तो इसके बाद इसके लड्डू बना ले। लड्डू आप बड़े या छोटे अपने मनपसंद हिसाब से बना सकते हैं। ये लड्डू बहुत ही अच्छे बनते हैं, बहुत आसानी से बन जाते हैं। तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही हेल्दी लड्डू है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपना सुझाव देना ना भूलें। Thanks for watching, take care, bye bye.